Back Stitch परिचय और प्रकार। इस पाठ के अंत में आप Back Stitch को उसके विशेषताओं के आधार पर पहचान पाएँगे। Back Stitch के दो प्रकारों को उनकी विशेषताओं के आधार पर उल्लेखित कर पाएँगे। Back Stitch क्या होता है? Back Stitch बहुत ही आसान और बुनियादी हाथों से की जाने वाली सिलाई है। यह एक स्थायी सिलाई है। पूरी तरह बनी हुई Back Stitch इस प्रकार दिखाई देती है। Back Stitch हाथ से की जाने वाली सिलाई है जिसमें प्रत्येक टाका सामान्य तौर से विपरीत पीछे की ओर सिया जाता है। Back Stitch अक्सर दाएँ से बाएँ ओर सिला जाता है। यदि आप बाएँ हाथ से सिलाई करते हैं तो विपरीत रूप से करें। इसकी सिलाई दो कदम आगे और एक कदम पीछे इस रूप से की जाती है। यदि इस सिलाई को सफाई से एक सीधी रेखा में बनाया जाए तो यह मशीन से की गई सिलाई के अनुरूप होती है। अगर आप कपड़े के उल्टे तरफ से देखेंगे तो Back Stitch को ऐसे पाएँगे। कपड़े के उल्टे भाग पर Back Stitch के धागे परस्पर व्याप्त एक के ऊपर एक होंगे, जिस कारण सिलाई की एक मोटी रेखा बन जाती है और सिलाई मजबूत होती है। इसलिए यह कोई आश्चर्य की बात नहीं कि Back Stitch हाथ से की गई सिलाइयों में सबसे मजबूत सिलाई है। मजबूती के अलावा इसमें लचीलापन भी होता है। Back Stitch के प्रकार। Back Stitch के दो प्रकार होते हैं, even back stitch, half back stitch. Even back stitch, जब सिलाई सम रूप से छोटे-छोटे टाकों में बनाई जाती है तो उसे इवन Back Stitch कहा जाता है। हाफ Back Stitch, जब दो टांकों के बीच की दूरी प्रत्येक टांके के लंबाई से ज़्यादा होती है तो उसे हाफ Back Stitch कहा जाता है। हाफ Back Stitch even back stitch से जल्दी सिया जा सकता है। हाफ Back Stitch में कम धागा भी लगता है। हाफ Back Stitch में जितनी लंबाई सिलाई करनी हो उससे दुगनी लंबाई की मात्रा में धागे का उपयोग होता है, लेकिन इवन Back Stitch में तीन गुना लंबाई की मात्रा में धागे का उपयोग होता है। इसके साथ हम इस पाठ के अंत में पहुँच चुके हैं। जाने से पहले हम याद करेंगे कि हमने इस पाठ में क्या सीखा है। हमने सीखा कि Back Stitch हाथ से की जाने वाली सिलाई है जिसमें प्रत्येक टाके को सामान्य रूप से विपरीत पीछे की ओर सिला जाता है। इस सिलाई में दो कदम आगे और एक कदम पीछे इस तरीके से किया जाता है।
आपने यह भी सीखा कि दो प्रकार के Back Stitch पाए जाते हैं। जब सिलाई सम अंतर में और छोटे छोटे टाँकों में की जाती है, तब उसे इवन Back Stitch कहते हैं। जब टाँकों के बीच का अंतर प्रत्येक टाँके से ज़्यादा होता है, तब उसे हाफ़ Back Stitch कहते हैं। इवन Back Stitch और उसके उपयोगिताओं के बारे में सीखने के लिए हमारा अगला पाठ लीजिए।